Hello friends, welcome to my channel Swad Sarika. आज हम बनाएँगे Stuffed idli जो खाने में बहुत Tasty लगती हैं। ये देखिए हमारी कितनी अच्छी बनकर रेडी हुई है। इनको हमने सांभर और चटनी के साथ सर्व किया है। ये बहुत ही अच्छा नाश्ता है। चलिए बनाते हैं। इसको बनाने के लिए यहाँ पे हमने ये बैटर लिया है।
बैटर बनाने का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर किया हुआ है।
वहां से जाकर आप देख सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज Subscribe करें। चलिए Idli बनाते हैं। Idli बनाने के लिए यहाँ पे हमने Idli स्टैंड लिया है, उसमें हल्का सा ऑयल लगाएंगे। इसको अच्छे से फैला लेंगे। ज़्यादा नहीं लगाना है ऑयल, दो से तीन बूंद ही लगानी है। अब इसमें हम बैटर रखेंगे। थोड़ा थोड़ा बैटर रखना है, ज़्यादा नहीं रखना है, क्योंकि हमें Stuffed idli बनानी है, इसलिए नीचे की लेयर बहुत ही पतली रखनी है। इसमें हमने आलू की स्टफिंग करी है और आलू की छोटी-छोटी सी टिक्कियां बना ली है। अब इनको हम सेंटर में रख देंगे। यहाँ पे आप मिक्स वेज को भी रख सकते हैं, उसके भी स्टफ कर सकते हैं। हमने यहाँ पे आलू की स्टफिंग करी है। अगर आपको आलू की भी स्टफिंग, आलू कैसे बनाई है उसका वीडियो देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने लिंक दिया हुआ है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। अब इसमें हम ऊपर से भी बैटर डालेंगे। यहाँ पे हमने Idli स्टैंड में आधा ग्लास पानी रख के इसको हाई फ्लेम में गरम कर देंगे। पानी गरम होने के बाद में इसमें इडलियाँ रख देंगे और इसको हम ढक देंगे और हाई फ्लेम में ही इसको हम पकाएंगे पाँच से सात मिनट के लिए।
अब हम इडलियों को चेक करेंगे कि हमारी इडलियाँ पक गई हैं कि नहीं। इसके लिए हम चम्मच का पीछे से इसको इसमें ड्रिप करेंगे और देखेंगे, अगर चम्मच में कुछ लग नहीं रहा है तो समझिए हमारी इडलियाँ पक गई हैं। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे ढककर। अब इसको निकाल लेंगे, बाहर निकाल लेंगे। ठंडा होने के बाद में इसको आराम से हम चम्मच से निकाल लेंगे इडलियों को। ये देखिए हमारी कितनी अच्छी Idli बनकर रेडी हुई है, बहुत ही सॉफ्ट बनकर रेडी हुई है। ये देखिए कितनी अच्छी Idli बनकर रेडी हुई है। ऐसे हमें सब निकाल लेनी है। आपको हम कट कर कर भी दिखाते हैं कितनी अच्छी Idli हमारी बनकर रेडी हुई है। ये देखिए बहुत ही Tasty Idli हमारी बनकर रेडी हुई है और खाने में भी बहुत Tasty लगती है। ये बहुत ही अच्छा नाश्ता है। ऐसे ही हम सारी इडलियों को कट कर लेंगे। ये देखिए, ये देखिए हमारी इडलियाँ बनकर रेडी हो चुकी हैं। बहुत ही हेल्दी नाश्ता है, बच्चे भी इसको बहुत ही पसंद करते हैं। इसको आप बिना सांभर के भी सर्व कर सकते हैं, केवल चटनी के साथ भी। ये खाने में बहुत Tasty लगती हैं चटनी से भी। अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो please like, share and subscribe. Thank you.